नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। चैत्र नवरात्र 2019 का शुभारंभ 6 अप्रैल से होने जा रहा है। हम आपको इस नवरात्र में एक एक उपाय बताएंगे। हम आपको ये भी बताएंगे कि मां दुर्गे की नौ रूपों की पूजा आप कैसे कर सकते हैं, क्या आपको अर्पित करना है, पूजा की समान विधि क्या है और क्या खास उपाय करना है ताकि आपकी ज़िंदगी की जो समस्याएं हैं उन समस्याओं से इस नवरात्र पर आप निजात पा सकते हैं। हम आपको दुर्गा सप्तशती के कुछ श्लोकों के बारे में बताएंगे जिसका जप करके आप इस नौ दिनों की नवरात्रि में निश्चित रूप से अपनी ज़िंदगी की जो भी समस्याएं हैं, जो भी कामना है, उसका भी पूर्ति कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको एक एक चीज़ खोलकर बताएंगे ताकि 6 अप्रैल से पूजा में आपसे कोई गलती ना हो। लेकिन उसके पहले हम बात करते हैं कि चैत्र नवरात्रि साल में आने वाले सबसे पहले नवरात्र होते हैं। इस नवरात्र से ही हिंदू नववर्ष की आरंभ माना जाता है। इसके साथ रामायण के अनुसार माना जाता है कि भगवान राम ने चैत्र के महीने में देवी दुर्गा की उपासना कर रावण का वध कर विजय प्राप्त की थी। अब हम आपको बताते हैं कि चैत्र नवरात्रि की शुरुआत किस तिथि से हो रही है। देखिए, पूरे साल में चार बार नवरात्र आते हैं। इसमें जो चैत्र नवरात्र है, जो पहली नवरात्र है, वो 6 अप्रैल से चैत्र नवरात्रि की शुरुआत हो रहे हैं, जो कि फोर्टीन्थ चौदह अप्रैल तक ये चलेंगे। चैत्र नवरात्रि को बासंतिक नवरात्रि भी कहा जाता है। अब हम चर्चा करते हैं कि मां दुर्गा के क्या नौ रूप हैं जिसकी पूजा आपको इस नवरात्रि में करनी है। देखिए, 6 अप्रैल से 9 दिनों तक पूरे विधि विधान से दुर्गा मां के नौ रूपों की पूजा की जाती है। जो सबसे पहला दिन जिस देवी की पूजा की जाती है वह है शैलपुत्री। दूसरे दिन ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। चौथे दिन कुष्मांडा की पूजा की जाती है तथा पांचवें दिन मां स्कंद माता की पूजा की जाती है, जबकि छठवें दिन मां कात्यायनी देवी की पूजा की जाती है। सातवें दिन कालरात्रि की पूजा की जाती है और आठवें दिन महागौरी और नौवें दिन मां सिद्धिदात्री की पूजा की जाएगी। चैत्र नवरात्रि के आखिरी दिन यानी फोर्टीन अप्रैल को रामनवमी मनाई जाएगी। मैंने आपको ये बताया कि माँ के नौ रूप क्या है और किस तरह से आपको उसकी पूजा करनी है। अब हम आपको बताते हैं कि पूजा की क्या है सामान्य विधि। देखिए, पूजा की समान विधि सबसे आसान तरीका है। अगर आपके पास समय नहीं है तो मैं आपको सबसे आसान तरीका बता रहा हूँ। अगर आप इस तरीका को फॉलो करते हैं तो निश्चित रूप से इस नवरात्रि में आपको पूजा का पूरा पूरा फल मिलेगा। तो सबसे पहले अगर आप कलश स्थापना करना चाहते हैं तो इसका जो शुभ मुहूर्त है वो 6 अप्रैल को सुबह में छः बज के नौ मिनट से लेकर के दस बज के उन्नीस मिनट तक आप कलश की स्थापना कर सकते हैं। अगर आप देवी को हर दिन कुछ नहीं चढ़ा सकते हैं तो कम से कम दो लौंग और बतासा जरूर अर्पित करें। हर एक दिन आपको दो लौंग और बतासा अर्पित करना है। अगर आप इतना भी करते हैं तो निश्चित रूप से आपको पूजा का फल मिलेगा। इसके साथ साथ हर दिन देवी के अलग अलग रूपों के अलग अलग मंत्र होते हैं, उनकी जाप करें। अगर आप अलग अलग रूपों के मंत्र आपको पता नहीं है तो कम से कम आपको एक मंत्र ओम दुंग दुर्गाय नमः, ओम दुंग दुर्गाय नमः, इस मंत्र का कम से कम आपको एक से आठ बार हर एक दिन नवरात्रि में जप करना है। इससे आपको पूर्ण फल मिलेगा। इसके बाद अगर आप चाहें तो दुर्गा सप्तशती का भी पाठ कर सकते हैं। अगर आपके पास समय है तो निश्चित रूप से आप दुर्गा सप्तशती का भी पाठ करें। अगर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ नहीं कर सकते हैं तो दुर्गा सप्तशती के अंत में सिद्ध कुंजिका स्तोत्र स्तोत्र भी दिया गया है, जो खुद एक सिद्ध है। ये एक सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का भी अगर आप पाठ करते हैं तो दुर्गा सप्तशती का जो फल मिलता है वो फल आपको सिद्ध कुंजिका स्तोत्र के पाठ करने से भी जरूर मिलेगा। तो अगर आप सिद्ध कुंजिका स्तोत्र के पाठ कर सकते हैं तो इसे आप अवश्य करें। इसको, इसका पाठ करने में आपको पाँच से दस मिनट लगेंगे। इसके बाद नवमी तिथि के दिन बाल कन्याओं की पूजा की जाती है। नवमी पर खास तौर से बाल कन्याओं की पूजा की जाती है। उन्हें हलवे पूरी का भोग लगाकर नवरात्र व्रत की उद्यापन किया जाता है। अब हम आपको बताते हैं कि सामान्य पूजा विधि के साथ साथ नवरात्रि पर आप क्या खास उपाय कर सकते हैं ताकि आपकी ज़िंदगी की जो समस्या है उन समस्याओं से भी आप निजात पा सकते हैं। तो जो सबसे पहली समस्या है, अगर आपको धन प्राप्ति के साथ साथ संतान सुख भी पाना चाहते हैं तो आप इस मंत्र का जप करें जो कि दुर्गा सप्तशती से लिया गया है। मंत्र क्या है सुनिए। सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन्य धान सुतान्वितः मनुष्यो मत्प्रसादेन भविष्यति न संशय। अगर आप इस मंत्र का जप करेंगे तो आपको धन की प्राप्ति होगी और संतान सुख भी मिलेगा। अगर आपके ज़िंदगी में पैसों की तंगी है, उसको दूर करना चाहते हैं तो नियमित रूप से इस मंत्र का जप करें नौ दिनों तक।
मंत्र क्या है? दुर्गे अस्मृता हर्षि भीतिम शेष जंतो सर्वस्त्र अस्मृता माती मती शुभाम ददासी। अगर आप इस मंत्र का जप करेंगे तो पैसों की तंगी आपकी जिंदगी से निश्चित रूप से दूर हो जाएगी। इसके साथ साथ अगर बार बार आप किसी संकट में फंस जाते हैं तो देवी के इस मंत्र की जाप करने से आप किसी भी संकट में नहीं फंसेंगे। तो मंत्र क्या है ये सुनिए। शरणागत दिनार्थ परित्राण प्राणये सर्वस्य त्राहरी देवी नारायणी नमस्तुते। फिर से सुनिए, शरणागत दिनार्थ परित्राण प्राणये सर्वस्य यार्तरि हरे देवी नारायणी नमस्तुते। अगर आप स्वास्थ्य और धन के साथ साथ ऐश्वर्य से भरपूर जिंदगी पाना चाहते हैं तो देवी की इस मंत्र की जाप करें। मंत्र क्या है? ऐश्वर्य यत् प्रसादेन सौभाग्य आरोग्य संपदा शत्रु हानि परोपोक्ष अस्त्युते शान किम जने। फिर से सुनिए, ऐश्वर्य यत् प्रसादेन सौभाग्य आरोग्य संपदा शत्रु हानि परो मोक्ष अस्त्युते शान किम जने। इसके साथ साथ अगर आपके जिंदगी में आपको मृत्यु से भय लगता है, अगर आप मोक्ष की प्राप्ति चाहते हैं तो आपको इस मंत्र की जप करनी है ताकि आपको मृत्यु से कोई भय नहीं लगेगा। मंत्र क्या है? सर्वस्य बुद्धि रूपेण जनस्य हृदय संस्थिते स्वर्गापवगति देवी नारायणी नमस्तुते। अगर आप इस मंत्र की जाप करेंगे तो आपको मृत्यु से कभी भी भय नहीं, नहीं, नहीं लगेगा और मोक्ष की प्राप्ति भी हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि सिद्धि प्राप्ति हो आपके जीवन में, सिद्धि प्राप्ति के लिए आपको इस मंत्र का जप करना है। दुर्गे देवी नमस्तुभ्यम सर्वकामार्थ साधिके मम सिद्धिम सिद्धिम वा स्वप्ने सर्वम प्रदर्शये। इस मंत्र की जाप करने से आपको निश्चित रूप से सिद्धि प्राप्ति होगी। इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आपके व्यक्तित्व में निखार आए, आपके व्यक्तित्व में एक आकर्षण हो, तो उसके लिए एक खास मंत्र की जाप कर सकते हैं इस नवरात्रि के नौ दिनों में, ताकि आपकी जिंदगी में या आपके व्यक्तित्व में एक आकर्षण क्षमता पैदा हो सकता है। तो क्या है ये मंत्र? मंत्र है ओम महामायाम हरिश्चिसा तथा सम्मोहते जगत ज्ञानिनामपि चेतांसी देवी भगवती हिसा बालादाकृष्य मोहाय महामाया प्रयच्छति। फिर से सुनिए, ओम महामायाम हरिश्चिसा तया सम्मोहयते जगतः ज्ञानीनामपि चेतांसीं देवी भगवती हिसा बालादाकृष्य मोहाय महामाया प्रयच्छति। अगर आप इस तरह से इन सारे श्लोकों की पाठ इस नवरात्रि में कर लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी की सारी समस्याओं की आपको छुटकारा मिल सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी अपने ज़िंदगी में इन चीज़ों को अपना करके इस नवरात्रि में जो उपाय मैंने आपको बताया है, इन उपाय को करके वो भी अपनी ज़िंदगी की जो समस्या है उनका खात्मा कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।